Hello everyone, welcome again on your channel CUET WORLD। So अगर आप लोग भी CUET PG 2025 के लिए पेपर देने वाले हैं तो आपके माइंड में भी ये सवाल जो है वो आ रहा होगा कि पेपर जो है वो एक्चुअली मार्च में होगा या फिर अप्रैल मई में या फिर जून जुलाई में। कई ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी के टाइम पे इस चीज़ को लेके मैसेज कर रहे हैं और चीज़ें जो है वो I think थोड़ी डिले भी यहाँ पर हो गई है। सो जाहिर सी बात है कि इस तरीके की जो क्वेश्चन है वो उठना वाजिब यहाँ पर हो जाता है। सो, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूँ कि लगभग आपके जो पेपर है वो यहाँ पर कब तक हो सकते हैं। कई ऐसे स्टूडेंट जो बोलते हैं कि सर मार्च के अकॉर्डिंग हम लोग तैयारी करके चले या फिर अप्रैल मई के अकॉर्डिंग या फिर जून जुलाई के अकॉर्डिंग, ठीक है। देखो एक तो क्या है कि अभी जो आपके मार्च में यहाँ पर पेपर होने हैं उसके अकॉर्डिंग सॉरी उसके हिसाब से जो है आपका एकेडमिक जो कैलेंडर है वो भी एनटीए यहाँ पर जारी करता है। I think last year जो है वो सितंबर में यहाँ पर आपका एकेडमिक कैलेंडर आ गया था। उस अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पर थोड़ा सा लेट आपको देखने को मिल रहा है क्योंकि अभी जो है वो अक्टूबर का आपका यहाँ पर मंथ चल रहा है, लेकिन अभी तक आ, आपका जो एकेडमिक कैलेंडर है वो जारी नहीं हुआ है। तो क्या एनटीए टाइम से एग्ज़ाम करा पाएगा या फिर नहीं करा पाएगा, ठीक है। तो देखो एनटीए यानी कि जो आपकी नेशनल टेस्टिंग एजेंसी है वो जो एग्ज़ाम यहाँ पर करवाती है, ठीक है, इंडिया के जो मोस्टली एंट्रेंस वाले एग्ज़ाम है जैसे आपका यूजीसी नेट का एग्ज़ाम हो गया, ठीक है, इसके अलावा आपका CUET UG PG का एग्ज़ाम है और भी बहुत सारे एग्ज़ाम होते हैं, ठीक है, जी मेन का एग्ज़ाम है, वो सब एनटीए यहाँ पर करवाता है। तो उनको वो अपने सिस्टमेटिकल ढंग से ही करवाता है, ठीक है। तो जैसे अभी जी मेंस का जो आपका यहाँ पर पेपर जो होना है, ठीक है, उसके डेट्स आ चुके हैं। उसके डेट यहाँ पर इन लोगों ने इस साल जो वो रखे हैं यहाँ पर जो है वो यहाँ पर रखे हैं 22 से, ठीक है, 22 जनवरी से लेके और जो है 31 जनवरी तक जो है आपके यहाँ पर आ, जो पेपर है वो यहाँ पर चलेंगे किसके, जी मेन के। और अगर मैं लास्ट ईयर की बात करूँ यानी कि 2024 की, तो 2024 के अंदर I think जहाँ तक मैं चेक कर पा रहा हूँ कि जो है वो 29 जनवरी से जो है पेपर आप आपके यहाँ पर स्टार्ट हुए थे। तो लगभग शेड्यूल आपका वही बन रहा है। मुझे नहीं लगता कि इसके अंदर कोई डिले आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो बाकी एग्ज़ाम के अंदर कैसे आपका यहाँ पर डिले हो सकता है, क्यों आप जून जुलाई के हिसाब से तैयारी यहाँ पर करोगे, मैं आपको पूरा लॉजिक के साथ बताता हूँ कि पेपर आपके कहाँ तक हो सकते हैं, ठीक है। और बाकी तैयारी के लिए मैं अपनी क्लास के अंदर भी सब स्टूडेंट को इतने अच्छे से चीज़ें क्लियर करके रख रखी है मैंने कि जो है कैसे आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है, कब तक आप टारगेट लेके चलो, रिवीजन आपको कैसे करना है, सब कुछ आपको समझा रखा है। बट जो अपनी क्लासेस से नहीं जुड़ रखे या फिर हमारे पास जो सब्जेक्ट नहीं है उन उन सब्जेक्ट के स्टूडेंट होंगे वो अक्सर मैसेज करते हैं, उनके डाउट रहते हैं कि पेपर टाइम से होगा नहीं होगा, हम तैयारी किस अकॉर्डिंग करें, ठीक है। तो देखो मैं बताता हूँ आपको एक बार फिर से कि देखो मार्च के अंदर जो है आपका मोस्ट प्रोबेबली पेपर जो है वो हो जाना चाहिए। अब अगर आप जून जुलाई की बात करेंगे तो क्या जून जुलाई में पेपर होना संभव है? क्योंकि आपके जो है अगस्त के अंदर यहाँ पर जो सेशन है वो स्टार्ट हो जाते हैं। अब देखो पहले आपके जो एग्ज़ाम है वो लगभग इसी महीने में हुआ करते थे, ठीक है।
और कारण ये है क्योंकि जो है आपका अगस्त से सेशन स्टार्ट हो जाता है, तो अगर जुलाई में ये लोग पेपर करवाएंगे, बात को सुनना मेरे को, ठीक है, समझना अच्छे से, अगर ये लोग जुलाई में पेपर करवाते हैं या फिर मान लीजिए जून में भी पेपर करवाते हैं, तो फिर अगर जून में पेपर करवाते हैं तो फिर ये जुलाई ले लेंगे आपके रिजल्ट को लेकर, ठीक है, रिजल्ट में पूरा जुलाई खींच देंगे। उसके बाद आपका अगस्त वैसे ही स्टार्ट हो जाएगा, तो फिर अगस्त के अंदर यूनिवर्सिटी अपनी काउंसलिंग करवाएगी या फिर क्लासेस स्टार्ट करेगी, तो कहीं ना कहीं जो है वो सेशन लेट होते हैं। इसलिए मार्च में यहाँ पर करवाने का मतलब है कि टाइम से सेशन स्टार्ट हो जाना। अभी जैसे मार्च में भी आपके पेपर हुए थे तो कई ऐसी यूनिवर्सिटी है जिनके सितंबर तक भी जो है एडमिशन चल रहे थे, ओपन काउंसलिंग वगैरह, क्योंकि एडमिशन का प्रोसेस ही कंप्लीट नहीं हुआ। मार्च में पेपर होने के बावजूद जो है यूनिवर्सिटी से सितंबर तक जो है यहाँ पर अपना एडमिशन का प्रोसेस कंप्लीट नहीं हो पाता है। तो आप कैसे बोल सकते हो कि जून जुलाई के अंदर ये लोग पेपर करवा के अगस्त के अंदर ख़त्म कर देंगे? पॉसिबल ही नहीं है। तो इस अकॉर्डिंग भी अगर देखें, इस पॉइंट को भी हाईलाइट करूँ तो आपके जो पेपर है वो मार्च में यहाँ पर होने हैं। अब आप बात बोलोगे कि सर फॉर्म तो आया ही नहीं, आप कैसे बोल सकते हो कि मार्च के अंदर ही आपके पेपर होंगे? तो देखो फॉर्म में अभी टाइम है, अभी चल रहा है आपका अक्टूबर एंड, यानी कि आप मान लो नवंबर आपका स्टार्ट हो गया, अभी आपके पास पूरा नवंबर का मंथ यहाँ पर पड़ा हुआ है। उसके बाद दिसंबर में जो है आपके फॉर्म यहाँ पर आते हैं, तो लगभग दो महीने का टाइम है। इसमें आराम से एनटीए आपको सब कुछ जो है वो क्लियर कर देगा, कब पेपर होगा, कब फॉर्म आएगा, सारी चीज़ें आपकी मोस्टली क्लियर हो जाएगी, ठीक है। अगर आप मार्च का भी मान के चलते हैं तो आपके पास दिसंबर, जनवरी, फरवरी और मार्च, यानी कि अभी भी आपके पास चार महीने का इनफ टाइम है अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करते हैं मार्च के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अभी के टाइम पे आप यही मान के चलो कि जो है मार्च में आपके पेपर होने हैं। और अगर देखो डिले भी हुआ तो इसमें आपको नुकसान नहीं है। अगर आप मेरे से पूछोगे अगर मार्च की जगह ये अप्रैल मई में चला गया तो क्या आपको नुकसान होगा? बिल्कुल नुकसान नहीं होगा, बल्कि आपको फ़ायदा ही होगा। फ़ायदा इसलिए होगा क्योंकि आप अपनी तैयारी मार्च के अकॉर्डिंग जो है वो कर चुके हैं। क्या आप अपनी तैयारी मार्च के अकॉर्डिंग ऑलरेडी कर चुके हैं, तो यहाँ मार्च से जो है अप्रैल मई में जाने में आपको क्या करना है, यहाँ पर तो आपको रिवीजन ही करना है ना, तो आपको अच्छा खासा टाइम मिल जाएगा। लेकिन अगर आप पहले ही जो अप्रैल मई या फिर जून जुलाई का टारगेट लेके चलेंगे तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। आज के टाइम में जेएनयू जैसी टॉप यूनिवर्सिटी का जो कट ऑफ यहाँ पर जाता है वो कितना हाई जाता है, आप खुद इस साल के जो डेटा है वो उठाकर देख सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कितना ज़्यादा कंपटीशन बढ़ चुका है। जब हम लोग तैयारी करवाते थे पॉलिटिकल साइंस के लिए तब लगभग आपके पंद्रह हज़ार चौदह हज़ार फॉर्म भरे जाते थे। आज के टाइम में आपके फॉर्म चालीस हज़ार प्लस यहाँ पे फॉर्म भरे जाते हैं, समझ रहे हो, चालीस हज़ार बहुत होते हैं, इतनी सीटें भी नहीं होती है यूनिवर्सिटीज़ में, ठीक है। तो सीटें तो ना के बराबर ही होती है, लेकिन एप्लीकेंट जो फॉर्म भरने वाले हैं वो कितने ज़्यादा है, आप यहाँ पर इस चीज़ को समझ सकते हैं। सो आप मेरे से पूछोगे तो मैं आपको वही चीज़ एक बार फिर से बोलूँगा कि मार्च में ही आपके पेपर लगभग होने हैं। इलेक्शन का कोई फंडा नहीं है। फंडा मेन यहाँ पर ये होता है कि जो सेशन है वो कब से स्टार्ट करेंगे। क्या ये लोग जुलाई में पेपर लेके फिर जनवरी में सेशन स्टार्ट करेंगे? पॉसिबल थोड़ी, ऐसा थोड़ी होता है। अगस्त में अगर सेशन स्टार्ट होता है यूनिवर्सिटीज़ के नॉर्मली, ठीक है, तो फिर अगस्त से ही आपके सेशन स्टार्ट होंगे, ठीक है। यूनिवर्सिटीज़ में आपको पता है कि सेमेस्टर सिस्टम चलता है, ठीक है। सेमेस्टर सिस्टम जब आपका चलता है तो उसमें सेशन जो है वो आपका अगस्त से स्टार्ट होगा। तो उस अकॉर्डिंग आपके पेपर लगभग आप मान के चलो कि मार्च में ही होना है और ज़्यादा लेट होगा तो अप्रैल, इससे ज़्यादा लेट ये लोग नहीं कर सकते। जून जुलाई में अगर आपका पेपर लेते हैं तो फिर वही सेशन आपका डिले हो जाएगा। देखो कहीं ना कहीं यूनिवर्सिटी जो है वो अपने सिस्टम को ट्रैक पे लेके आएगी, क्योंकि ये जो सिस्टम आप देख रहे हो ना जून जुलाई वाला, ये लॉकडाउन के बाद हुआ था, ठीक है, क्योंकि चीज़ें सही अच्छे से मैनेज हो नहीं पाई, सेशन लेट हुए। लेकिन अब तो नॉर्मली सेशन कब चलते हैं? सेशन नॉर्मली आपके अगस्त से ही चलते हैं ना। तो जब मार्च में पेपर होंगे, फरवरी मार्च में जाके पेपर आपके होंगे, तभी तो सेशन जो है वो अच्छे से स्टार्ट होगा ना, अदरवाइज़ कैसे होगा। तो आप मार्च का ही टारगेट लेके चलो, बाकी आपको डाउट नहीं होना चाहिए। मैंने एक बार फिर से आपको डाउट क्लियर किया है, क्योंकि इन्होंने जी मेन का भी नोटिफिकेशन भी जो है वो रिलीज़ किया है और उसी नोटिफिकेशन को हाईलाइट करते हुए मैं आपको बता रहा हूँ कि जो आपके पेपर है लगभग मार्च में तय है, आप मान के चलो, उसी अकॉर्डिंग अपनी जो है वो तैयारी करो। यहाँ पर देखिए मेंस की जो डेट्स है वो यहाँ पर दे रखी है, 22 जनवरी से 31 जनवरी यहाँ पर एग्ज़ाम डेट है। फॉर्म जो है वो आपके 28 नवंबर से शुरू हो चुके हैं और यहाँ पर 22 नवंबर तक चलेंगे। 28 अक्टूबर से शुरू हुए हैं और 22 नवंबर तक आपके चलेंगे। एनटीए जो है हर एग्ज़ाम के अंदर लगभग आपको 20 से 25 दिन का यहाँ पर टाइम देता है फॉर्म फिलिंग के लिए, तो यहाँ पर वो टाइम भी दिया गया है। और जब आपका CUET का यहाँ पर चलेगा, ठीक है, CUET का चलेगा तो उसमें भी आपको लगभग 20 से 25 दिन का टाइम यहाँ पर दिया जाएगा। यानी कि दिसंबर के एंड में फॉर्म आता है, 20 दिसंबर को फॉर्म आता है, तो लगभग मान के चलो 15 से 20 जनवरी तक आपका यहाँ पर जो फॉर्म है वो फिल होगा, यानी कि आप अपना फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हैं। तो आपको अच्छा खासा टाइम मिलेगा guys. Okay, so I hope कि अब आपको क्लियर हो गया होगा और अपनी जो तैयारी है उस अकॉर्डिंग करिए। यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस रोज़ अपलोड होते हैं इस चीज़ को लेके, लेकिन एक चीज़ अपने माइंड में अभी से आप फिट कर लो कि मार्च में आपके पेपर जो है वो होने वाले हैं एंड मार्च में पेपर आपके होते हैं तो तैयारी आपको अभी से यहाँ पे स्टार्ट कर देनी है। आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, अपनी जो तैयारी है उसको स्टार्ट कर दीजिए। बाकी आपको अदर इन्फॉर्मेशन इस चैनल पे मिलती रहेगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का thank you so much.